हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत में अक्सर प्रेस की स्वतंत्रता को लेकर चर्चा होती रहती है। तीन मई को मनाए जाने वाले विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस पर भारत में भी प्रेस की स्वतंत्रता पर बातचीत होना लाजमी है। आज प्रेस दुनिया भर में खबरें पहुंचाने का सबसे बेहतरीन माध्यम है। भारत में प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में भारतीयों को दिए गए अभिव्यक्ति की आज़ादी के मूल अधिकार से सुनिश्चित होती है। विश्व स्तर पर प्रेस की आज़ादी को सम्मान देने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा द्वारा 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस घोषित किया गया, जिसे विश्व प्रेस दिवस के रूप में भी जाना जाता है। यूनेस्को द्वारा उन्नीस सौ सत्तानवे से हर साल 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस पर Guillermo Cano World Press Freedom Prize भी दिया जाता है। यह पुरस्कार उस व्यक्ति अथवा संस्थान को दिया जाता है जिसने प्रेस की स्वतंत्रता के लिए उल्लेखनीय कार्य किया हो। उन्नीस सौ सत्तानवे से अब तक भारत के किसी भी पत्रकार को यह पुरस्कार नहीं मिलने की एक बड़ी वजह कई वरिष्ठ पत्रकार पश्चिम और भारत में पत्रकारिता के मानदंडों पर अंतर बताते हैं। दोस्तों, भारतीय पत्रकारिता में हमेशा विचार हावी होता है, जबकि पश्चिम में तथ्यात्मकता पर जोर दिया जाता है। इससे कहीं ना कहीं हमारी पत्रकारिता के स्तर में कमी आती है। इसके अलावा भारतीय पत्रकारों में पुरस्कारों के प्रति जागरूकता भी इसकी एक कमी है, वे इसके लिए प्रयासरत नहीं रहते। प्रेस किसी भी समाज का आईना होता है। प्रेस की आज़ादी से यह बात साबित होती है कि उस देश में अभिव्यक्ति की कितनी स्वतंत्रता है। भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में प्रेस की स्वतंत्रता एक मौलिक ज़रूरत है। प्रेस और मीडिया हमारे आसपास घटित होने वाली घटनाओं से हमें अवगत करवाकर हमारे लिए खबर वाहक का काम करती है। यही खबरें हमें दुनिया से जोड़े रखती हैं। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस का उद्देश्य प्रेस की आज़ादी के महत्व के प्रति जागरूकता फैलाना है। प्रेस की आज़ादी और समाचारों को लोगों तक पहुंचाकर सशक्त हो रहे मीडिया कर्मियों का व्यापक विकास करना इसका उद्देश्य है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं इस वीडियो में मैंने आपको World Press Freedom Day इससे जुड़ी सारी जानकारी अच्छे से दे दी होगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह इसे शेयर करें ताकि सबको ये जानकारी अच्छे से मिल सके। और दोस्तों, हमारे देश में प्रेस को जो दिखाती है हमें, जो हमें न्यूज़ वगैरह होती हैं, उनकी जो स्वतंत्रता मिली हुई है वो सही है, गलत है या किस लेवल तक होनी चाहिए, जो भी आप लोगों की इससे रिलेटेड राय है आप लोग हमें कमेंट सेशन में लिख के बताएं दोस्तों। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।